हेलो गाइज, कैसे हो आपसे? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो यार आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपना Internet speed kaise badha सकते हो। गाइज आप कोई भी सिम यूज़ करते हो, एयरटेल, वोडाफोन, Jio, अब आप सभी के Internet speed को बहुत ही आसानी से बढ़ा सकते हो। क्योंकि गाइज आज के इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ, कुछ ऐसे टिप्स देने वाला हूँ जिनको आप यूज़ करके अपने Internet speed को लगभग तीन से चार गुना तक बढ़ा सकते हो। क्योंकि गाइज इस टाइम पे मैं भी गांव आया हूं और गाइज आप यहां पे ये बैकग्राउंड वगैरह देख सकते हो, खटिया देख सकते हो, बिल्कुल देसी स्टाइल में वीडियो बना रहा हूं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब मैं यहां पे आया था तो मेरा भी इंटरनेट जो था वो काफ़ी ज़्यादा स्लो चलता था। तो गाइज़ मैंने भी अपने फ़ोन में काफ़ी सारी सेटिंग्स की, आ, कुछ टिप्स को फॉलो किए, जिससे गाइज़ मेरा जो Internet speed है काफ़ी अच्छा हो गया है। गाइज़ मैं यहाँ पे वोडाफोन का VI यूज़ करता हूँ और जो मुझे Internet speed मिलता है वो लगभग 20 से 25 Mbps का स्पीड बहुत ही आसानी से यहाँ पे मिल जाता है। तो गाइज़ चलिए मैं आपको सेटिंग के बारे में बताता हूँ कि आपको क्या सेटिंग अपने फ़ोन में करना है जिससे आप अपना Internet speed बहुत ही आसानी से बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों आज का ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Maurya ji technical में, मैं हूं अमित कुमार। दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो यार, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। चलिए फ़ोन को हम स्क्रीन पे चलते हैं।
तो गाइज हम आ गए हैं फ़ोन के होम स्क्रीन पे। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि क्या सेटिंग आपको अपने फ़ोन में करना है जिससे आप अपने Internet speed को बहुत ही आसानी से बढ़ा सकते हो। गाइज सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में इस तरह के विजिट्स वगैरह को डिलीट करना होगा, क्योंकि गाइज यहाँ पे ये वेदर का विजिट है और ये टाइम टू टाइम अपडेट होता रहता है, जिसकी वजह से हमारा जो डेटा है वो कंज्यूम होता है, हमारा जो Internet speed है वो डिवाइड हो जाता है और गाइज स्लो हो जाता है। तो दोस्तों अगर आपके भी फ़ोन के होम स्क्रीन पे इस तरह के विजिट्स हैं तो आपको इनको रिमूव कर देना है, क्योंकि गाइज हमारे फ़ोन में जब डेटा ऑन रहता है तो ये जो विजिट है ये अपडेट होते रहते हैं और हमारा जो डेटा है वो कंज्यूम होता रहता है। तो सबसे पहले आपको इस तरह के वेदर के विजिट वगैरह डिलीट कर देने हैं। इसके बाद गाइज आपके फ़ोन में जितने भी अननेसेसरी एप्लीकेशन है जिनको आप कभी भी यूज़ नहीं करते उनको सबसे पहले आप अनइंस्टॉल कर दीजिए, क्योंकि गाइज वो जो एप्लीकेशन होते हैं वो बैकग्राउंड में रन करते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो डेटा है वो कंज्यूम होता है। तो इस तरह आपको सबसे पहले उन एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर देना है, डिलीट कर देना है जिसको आप कभी भी यूज़ नहीं करते, अननेसेसरी एप्लीकेशन है। अब दोस्तों इसके बाद आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना है। फ़ोन के सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, एक सेटिंग मिलेगा SIM card and mobile data का, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको वो सिम सेलेक्ट कर लेना है जिससे आप इंटरनेट यूज़ करते हो। तो यहाँ पे हम सिम टू सेलेक्ट कर लेते हैं VI। और गाइज यहाँ पे आपको एक सेटिंग मिलता है प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, आपको इस पर क्लिक करना है। और गाइज यहाँ पे आपको ये पहला वाला option four G, three G, two G auto select कर लेना है, क्योंकि गाइज काफ़ी सारे लोग यहाँ पे थ्री जी टू जी को सेलेक्ट करते हैं, टू जी को सेलेक्ट कर लेते हैं, जिसकी वजह से उनके फ़ोन में फोर जी नेटवर्क नहीं पकड़ता है। तो गाइज़ आपको इस चीज़ का ध्यान देना है और यहाँ पे पहले वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। अब गाइज़ यहाँ पे आपको बैक जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा वोल्टी कॉल्स, आपको इस सेटिंग को इनेबल कर देना है। गाइज़ जब आप इस सेटिंग को इनेबल कर दोगे तो दोस्तों जब आप अपने फ़ोन में इंटरनेट यूज़ करोगे तो उस टाइम पे आप कॉलिंग भी यूज़ कर सकते हो। यानी गाइज़ आप किसी से कॉल पे बात करते टाइम पे भी अपने फ़ोन में इंटरनेट का यूज कर सकते हो। तो दोस्तों इन दोनों सेटिंग को आपको इनेबल कर लेना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है। इसके बाद गाइज अब चलिए मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग के बारे में बताता हूं, जिस, जिससे गाइज आपका जो Internet speed है वो बढ़ेगा और इसके साथ में आपके फ़ोन की भी स्पीड बढ़ेगी। गाइज आपको यहाँ पे अबाउट फ़ोन में जाना है। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आपको यहाँ पे वर्जन पे क्लिक करना होगा और गाइज यहाँ पे आपको बिल्ड नंबर पे सेवन टाइम क्लिक करना होगा, जिससे गाइज आपके फ़ोन का जो डेवलपर ऑप्शन है वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने डेवलपर ऑप्शन को एक्टिवेट कर लिया है। अब यहाँ पे हम बैक जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग, आपको इस पर क्लिक कर देना है और गाइज यहाँ पे आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो डेवलपर ऑप्शन एक्टिवेट हो चुका है। गाइज रेडमी के फ़ोन में, सैमसंग के फ़ोन में बाहर ही डेवलपर ऑप्शन मिल जाता है। अब गाइज यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है, सीधा नीचे जाना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। पहला जो ऑप्शन है वो है विंडो एनिमेशन स्केल, दूसरा ऑप्शन है ट्रांजिशन एनिमेशन स्केल और यहाँ पे जो तीसरा ऑप्शन है एनिमेटर ड्यूरेशन स्केल। गाइज आपको यहाँ पे पहले वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो जो एनिमेशन स्केल है वो है वन एक्स, आपको इसको जीरो पॉइंट फाइव एक्स पे टिक कर देना है। इसके बाद आपको इन दोनों पे भी जीरो पॉइंट फाइव एक्स कर देना है। तो गाइज यहाँ पे हमने तीनों पे जीरो पॉइंट फाइव एक्स सेलेक्ट कर दिया है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है, नीचे जाना है। अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, एक सेटिंग मिलेगा बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। और गाइज यहाँ पे आपको नो बैकग्राउंड प्रोसेस पे टिक कर देना है, क्योंकि गाइज हमारे फ़ोन में काफ़ी सारे एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन करते हैं, जिससे हमारा जो डेटा है वो कंज्यूम होता है, जल्दी खत्म होता है और गाइज जो इंटरनेट की स्पीड है वो भी डिवाइड हो जाती है। दोस्तों जब आप यहाँ पे नो बैकग्राउंड प्रोसेस सेलेक्ट कर लोगे तब गाइज आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन रन नहीं करेगा, क्योंकि गाइज काफ़ी सारे लोग एप्लीकेशन यूज़ करने के बाद बैक बैक कर देते हैं, क्लियर नहीं करते हैं और गाइज वो जो एप्लीकेशन है वो बैकग्राउंड में रन कर रहे होते हैं। दोस्तों ये जो सेटिंग है काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है, आपको अपने फ़ोन में कर लेना है। अब गाइज हमारा जो सेटिंग है वो कंप्लीट हो चुका है। अब चलिए मैं आपको Internet speed चेक करके दिखा देता हूँ कि मुझे कितना Internet speed मिलता है। तो यहाँ पे हम स्पीड टेस्ट एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। अब गाइज यहाँ पे हम गो पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैं वोडाफोन का VI यूज़ करता हूँ।
तो गाइज़ हमारा जो Internet speed है कैलकुलेट हो रहा है और हमें जो Internet speed मिल रहा है वो है तैंतीस Mbps और ये फ्लैक्चुएट हो रहा है, तैंतीस चौंतीस Mbps हो रहा है। तो गाइज़ यहाँ पे आप फाइनली स्पीड देख सकते हो, जो डाउनलोडिंग स्पीड है वो 33.4 Mbps है और अपलोडिंग स्पीड जो है वो है फाइव Mbps। तो गाइज इस तरह आप सेटिंग करके अपने Internet speed को बहुत ही आसानी से इंक्रीज कर सकते हो, बढ़ा सकते हो। तो गाइज उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो यार। चैनल पे नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूँ। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।